तेरा मन जैसा सोचेगा, तू वैसा ही बन जाएगा। ना सोच कभी तू रोगी है, हर दर्द तेरा मिट जाएगा। खुद को रोगी नहीं राजयोगी समझो, खुद को रोगी नहीं राजयोगी समझो, तो बीमार चेहरा भी खिल जाएगा, खिल जाएगा। अच्छा बनने की इच्छा न छोड़ो कभी, नया जीवन तुम्हें फिर से मिल जाएगा, मिल जाएगा। खुद को रोगी नहीं राजयोगी समझो।
Om Shanti. Thank you, Didi, and uh, welcome everyone for our second uh, part for the how to prepare for the fall season. That means ये फॉल सीजन में हमारे शरीर मन को तंदुरुस्त रखने के लिए आयुर्वेदा की जो भी जानकारी से हम क्या लाभ उठा सकते हैं। तो ये जो है कि इस बार कोई दो तीन अलग अलग टाइप की प्रेजेंटेशन में अलग अलग दिखाऊँगा, जस्ट कि आपको अंदाजा हो जाए, क्योंकि फॉल बहुत बड़ा टॉपिक होता है और ये बहुत इम्पोर्टेंट ऋतु होता है कि जिसमें ठीक से ऋतुचर्या रखने से हमको बहुत सारे शरीर मन में फायदे हो जाते हैं। और जो इंडिया में काफ़ी सारे फेस्टिवल्स भी होते हैं, वो फेस्टिवल्स भी इसको ही सपोर्ट करते हैं। जैसे दिवाली है, नवरात्रि है, तो नवरात्रि का फास्टिंग है, फेस्टिविटी है, उसके पीछे सिर्फ कल्चर नहीं है, उसके पीछे ये साइंस भी है, आयुर्वेद, नॉलेज ऑफ लाइफ। ये हमने पहले देखा था कि इक्विनॉक्स और द सोल्टिस की जो डिफरेंस है। बाद में हमने मेन पॉइंट्स देखे थे कि इसके गोल्स क्या होते हैं। तो मेन होता है कि हमारी जो डाइजेशन, पचन प्रक्रिया होती है उसको सुधारे।
और जो कोलोन हेल्थ होती है उसको ठीक करे। हमारी जो एनर्जी लेवल होती है उसको ठीक रखे, क्योंकि वो कम भी ना हो ज़्यादा भी ना हो। और हमारी जो त्वचा है, स्किन है, उसका सर्कुलेशन बढ़े और लीवर की हेल्थ भी ठीक रहे और इमोशनल बैलेंस भी ठीक रहे। अभी पैंडेमिक के बाद में सबसे बड़ी जो मुश्किल लोग समझते हैं वो है emotional problems, mental and behavioural health के ऊपर जो असर हो गया है। और उसका हम आजू बाजू देखते हैं, न्यूज़ अगर हम देखेंगे या एनवायरनमेंट में देखेंगे तो बहुत सारी सिचुएशंस हमको नज़र आती है। नाउ ये जो फॉल की समय होती है उसके समय सात्विक सेंटिमेंट प्यूरिफाइंग डाइट खाना चाहिए। जैसे अभी आप सब मेडिटेशन करते हो, राजयोग करते हो, तो आपको उसके बारे में तो पूरा ही पता है। और ये जो फॉल होता है ये ऋतु संधि होता है, बिकॉज ये दो सीजन के बीच का सीजन है। तो जो समर में होता है पित्ता दोष होता है, वो डोमिनेंट होता है, और ये फॉल सीजन में वाता बढ़ जाता है। तो वाता कहाँ रिफ्लेक्ट होता है? जहाँ पर भी शरीर में जो भी हिलता है उस पर <laughs> वाता नजर आता है। तो जॉइंट्स हिलते हैं, ब्रेथ है, बाद में हार्ट है, हमारा ब्रेन है, हमारे रिस्पॉन्सेस है, हमारा पेट है, डाइजेशन है, सब में हालचाल है। तो जिसमें भी हालचाल है वहाँ वाता है। तो अगर उसको ठीक बैलेंस ना हो तो ऑब्वियसली क्या क्या होगा? इंडाइजेशन होगा, डायरिया होगा, गैस होगा, पेन होगा, एक्स होगा, हेडेक्स होगा, एलर्जीज होगा, इम्यूनिटी कम होगी। तो इसके ढंग से हम बहुत सारी बातें को समझ सकते हैं। ना ये जो पित्ता और वाता होता है, तो वो जो इनका जो इम्बैलेंस है, असंतुलन जो होता है, ये ये समय में बहुत ज़्यादा होता है। पित्ता भी बढ़ सकता है, वाता भी बढ़ सकता है। तो ऐसे क्यों होता है? ऐसे होता है क्योंकि दोपहर में गर्म होता है और रात को ठंडा होता है। तो हम लोग बोलते हैं कि दोपहर में समर जैसे रखो, रात को तो विंटर जैसे रखो, क्योंकि ये ना समर है ना विंटर है, बराबर है ना। और अक्टूबर के मंथ में तो आप जानते हो अक्टूबर हीट भी हो जाती है, तो उसके भी कुछ असर शरीर पर होते हैं। तो इसको अगर हम पित्ता और वाता को ठीक कर ले, बैलेंस में रखें, तो बहुत सारी समस्या जो हमारी होती है वो कम हो जाती है। और इसमें ऋतु संधि में हम क्या क्या करते हैं, तो चेंज होता है समर टू फॉल, इसको ऋतु संधि बोलते हैं। एनी जंक्शन, दो दो सीजन मिलते हैं।
नाउ ये सीज़न में हमारी डाइजेशन जो पचन शक्ति है वो कम हो जाती है। एंड जैसे ये दोषा हमारे ऊपर नीचे होते हैं, उस समय से ये जो अग्नि डाइजेस्टिव फायर जिसको हम बोलते हैं वो कम ज़्यादा होता है। अगर वो कम हो गया तो कफा के समय में फॉल में से ज़्यादा विंटर में हो जाता है, उसको बोलते हैं मंद अग्नि। अगर वो ज़्यादा काम करता है तो उसको बोलते हैं तीक्ष्ण अग्नि, और अगर वो बैलेंस है तो उसको बोलते हैं समाग्नि। नाउ डाइजेस्टिव फायर एक ही फायर नहीं है अग्नि, उसमें भी काफ़ी उसके डिविजन्स होते हैं, तो कभी उसके बारे में भी हम बात करेंगे। सो, ये जो ऊपर नीचे होता है फ्लक्चुएशन, ये हमारे लिए बहुत बड़ी नेचर ने संधि तैयार की है, अपॉर्चुनिटी तैयार की है कि जिसके साथ हम शरीर को शुद्ध करें। सो, Ayurveda बताता है कि जब हम ये जो नेचुरल टेंडेंसी बॉडी की होती है उसको ठीक करने के लिए उसको यूज़ करें तो उसके साथ काफ़ी हमारे जो फायदे हैं वो हम पा सकते हैं। तो सिंपल बात है कि जो पाचने में आसान खाना हो और जो साथ में शुद्ध भी करे, ऐसा खाना खाना चाहिए। ना सबको पता है ये खाने का नाम क्या है, खिचड़ी। <laughs> बनाने में आसान, खाने में आसान, हजम होने में आसान और एकदम सात्विक नेचर से बनी जाता है। नाउ इसमें जो होता है कि ये सीजन में ऋतु में हम खाते हैं लाइट खाना। लाइट खाना मीन जो पेट में हेवी ना लगे और जड़ खाना नहीं खाना है। जड़ खाना कौन सा आता है? फ्राइड फूड है। अभी जैसे ठंडी होने लगती है तो लोगों को फिर समोसा याद आता है, पकौड़ा याद आता है, पकौड़े के साथ चाय भी <laughs> याद आती है। सो वो सब चीज़ें ठीक नहीं है, क्योंकि हमारे मन को लगता है कि हाँ हाँ मुझे तो बहुत भूख लग रही है, पर जो पेट है उसके लिए <laughs> तैयार नहीं है, है ना। तो जैसे हम दुकान में जाते हैं तो हमको सब चीज़ें लेनी लगती है, पर वो बैग में या कार्ट में उतनी जितनी जगह है उतनी हम ले सकते हैं। तो इसके लिए जो है कि गरम गरम सूप बनाए, जैसे दाल है, अदर सूप्स है, हॉट लिक्विड जैसे कषाय है, हर्बल टीज है, और कम तेल में बनाए। सो जितना कम तेल हम डालेंगे उतना हजम होने में आसान होगा।
और राइस तो बहुत अच्छा होता है, पचने में हलक हल्का होता है, और जो सब्जियां होती है वो भी इसके कारण बहुत अच्छी हो सकती है। नाउ क्या खाना नहीं चाहिए? सो यूजुअली जो भी जड़ है पचने में आ, सहज नहीं है उसको हमने खाना नहीं चाहिए। एंड then जैसे है कि मीट्स है या लेफ्ट ओवर फूड है, जो पुराना फूड है पड़ा हुआ है, या जो कोई प्रोसेस किया है इसमें कोई मिलावट हो, और जो जंक फूड है जो बैग में आता है, चिप्स है, वो ये सब बातें खाने के लिए थोड़ी आसान नहीं होती है। तो उसके लिए हमको उस ढंग से हमारी ऋतुचर्या और वो रखनी चाहिए। तो ये इतना सारा सब हमने लास्ट समय में इसको देखा था। इसमें हम बाद में लास्ट में जाएंगे कि तीन बॉडी टाइप के लिए हम क्या क्या करना चाहिए, समरी। तो ये पूरी सेशन की समरी होगी। तो फॉल में हमारे स्वास्थ्य को हम कैसे रखें, तो आप सबको पता है सीजन जो होते हैं हम लोगों को अलग-अलग ढंग से असर करते हैं। तो जो सृष्टि में होता है वो हम में है, और जो हम में है वो सृष्टि में है। अभी जो बहुत अच्छा म्यूजिक बज रहा था तो बैकग्राउंड में, तो उसी में सिमिलर मैसेज था। तो सब जगह से हमको वही वही मैसेज आता है कि स्वास्थ्य रखने के लिए हमको जो हायर एनर्जी है उसमें संतुलित कनेक्टेड रहना जरूरी है, क्योंकि जो एनर्जी ऊपर है वही हमारे इसमें रिफ्लेक्ट होती है। नाउ ये जो बाहर का एनवायरनमेंट है, जो प्रकृति है बाहर की, वो हमारे शरीर और मन को परिणाम करती है, है ना? कैसे परिणाम करती है? तो समर में आप उठ जाओ तो आपको लगता है चलो घूमने चलते हैं, है कि नहीं? बाहर देखो तो सूरज उगा हुआ है। और अभी फॉल में तो फॉग आती है, एकदम ग्रे स्काई लगता है, और कोई कोई लोगों को फिर सैडनेस, डिप्रेशन सा आ जाता है, और ठंडी लगती है तो फिर थोड़ा आलस आ जाता है, लेजीनेस हो जाता है, मन नहीं करता है कि चलो उठ उठ के हम तुरंत अभी कपड़े पहन के <laughs> घूमने चले। होता है कि नहीं होता? सबको लगता है। तो इसमें जो पित्ता की सीजन में होता है जुलाई टू अक्टूबर, सो द बाहर की जो वातावरण है वो गर्म होती है और थोड़ी ह्यूमिड होती है, उसमें मॉइस्चर ज़्यादा होता है। सो द पित्ता की जो नेचर होती है उसमें जो गर्मी है वो हमारे बदन में बढ़ जाती है। तो गर्मी हटाने के लिए सबसे अच्छा उपाय बताया गया है कि पानी में डुबकी लगा लो।
रिवर में या स्विमिंग पूल में तो वो गर्मी तुरंत निकल जाती है। दूसरा उपाय बताया गया है कि मून वॉक करो। इसीलिए कि जो पूर्णिमा के समय दूध तो जो उसको हम रखते हैं, चाँद को दिखाते हैं और फिर करते हैं, तो ये सब रिचुअल के पीछे आयुर्वेदा की ही बैकग्राउंड है। अभी वाता की सीजन में उल्टा हो जाता है कि इसमें हवा जो ठंडी होती है और हवा ड्राई भी होती है, तो ये जो क्वालिटीज़ है हम लोगों को सिमिलर क्वालिटीज़ लगती है, क्योंकि बाहर ठंडी है तो शरीर में भी ठंडी है, बाहर ड्राइनेस है तो शरीर में भी ड्राइनेस है। तो ये ड्राइनेस कहाँ कहाँ होगा? ये तो फिर पेट में ड्राइनेस होगा तो कॉन्स्टिपेशन होगा, स्किन पर ड्राइनेस होगा तो इचिंग होगा, है ना? वो जो स्किन है हमारी सूखी सूखी हो जाएगी। और खाने में भी थोड़ा ठीक से लुब्रिकेट नहीं किया तो पेट भी ड्राई सा हो जाएगा, तो उसके साथ भी उसके कोई अलग से लक्षण हमारे इसमें आ सकते हैं।
एक क्वेश्चन है कि ये सीज़न में जो सांस की बीमारी, दमे की बीमारी बढ़ जाती है, तो लगता है कि ड्राइनेस के साथ उसका कनेक्शन हो सकता है, राइट?
हाँ जी,
तो आपके हिसाब से उस क्या करना चाहिए?
या या तो उसके बारे में भी थोड़ा हम बात करेंगे कि अस्थमा है, एलर्जीज है, वो हमको होती है। पर इसमें आपको थोड़ा एक सरप्राइज होगा, अचंभित लगेगा कि जो भी मैंने लास्ट स्प्रिंग में किया है, है ना, तो उसके साथ मुझे फॉल में बीमारी होगी, और इस फॉल में मैं जो करूँगा उसका फायदा मुझे अगली स्प्रिंग में होगा। तो अगर अगर हमको फ्लू हो गया या अस्थमा हो गया तो उसका कारण ये सीज़न नहीं है, इसका कारण हमने लास्ट जो अभी जो स्प्रिंग गया और समर गया उसके समय हमने क्या किया था, हमारी दिनचर्या कैसी थी, हमारी मन की स्थिति कैसी थी, उसके जो इफेक्ट है, इसके जो परिणाम है वो अभी हमको नजर आते हैं। तो इसको अभी आपको समझ में आया ये साइकिल कैसी होती है कि इट पे एज फॉरवर्ड, तो आगे फायदा होता है, इमीडिएट नहीं। तो इसीलिए अगर हम जो दिनचर्या के साथ सब सा, साफ रखें, हमारी लाइफस्टाइल, मानसिक शांति रखें, तो हमारी इम्यूनिटी बहुत बढ़ती है। इसमें बहुत सारी साइंस है, बहुत सारी स्टडीज है, हम दिखा सकते हैं, पर वो कुछ दिखा देंगे बाद में जाने से पहले कि आपको भी थोड़ा होगा कि कितना डीपली नेचर हमारे ऊपर असर करता है। हमको पता है या नहीं पता है, फिर भी हमारा शरीर नेचर के साथ चलता है।
और जब ये टेम्परेचर बदल रहा है और जो ह्यूमिडिटी है वो बदल रही है और जो दिन की लेंथ है वो भी कम हो रही है है ना? अभी रात बढ़ेगी और दिन छोटा होगा। सो, उसके साथ क्या होता है कि हम लोग अलग अलग टाइप के खाने के सोचने लगते हैं। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था पकौड़ा फ्राइड फ़ूड जो अच्छे नहीं है हमारे लिए पर मन हमारे उसके पीछे लगता है क्योंकि शरीर मन बोलता है कि कुछ गरम गरम खाओ जो भी है ताज़ा बना के खाओ। सो, समर होता है ग्रीष्म ऋतु तो उसमें लोग होते हैं वो खाते हैं ठंडा करने के लिए और वो खाते हैं हल्का फ़ूड जो खाने के लिए अच्छा हो लाइट हो और हजम करने के लिए अच्छा हो। और उसके बाद में थोड़ा विश्रांति ज़रूरी है। हर खाने के बाद में थोड़ी विश्रांति ज़रूरी है। अभी लोग बोलेंगे कि हाँ मैं तो नैप लेती हूँ पर दो घंटे सो जाती हूँ तो वो वो नैप नहीं है। तो आइडियली नैप है कि जो आपकी जो लाउंज चेयर है या रेस्टिंग चेयर है जहाँ पैर भी लंबे हो जाए और शरीर को भी सुख हो तो वो नैप अच्छी मानी जाती है। अगर जिनके पास वो नहीं होगी तो बिस्तर पे भी आप सो सकते हैं, ज़मीन पर भी आप सो सकते हैं। ज़मीन पर तो बहुत अच्छा मानते हैं और उसको लेफ़्ट साइड को ऐसे पिलो भी नहीं लेना है, ये फोर आर्म का सपोर्ट लेके लेट जाना है। और लेफ़्ट साइड को क्यों, राइट साइड को क्यों नहीं? क्योंकि ये जो हमारी स्टमक है तो स्टमक का शेप जो होता है, आकार है, वो सी शेप का है। तो सी शेप के आकार के कारण जो पेट में फ़ूड है, अगर हम लेफ़्ट साइड में लेटेंगे तो फ़ूड आसानी से, जैसे हमने बैग में कुछ सामान रखा है, वैसे रेस्ट हो जाता है। और जब खाने के बाद में ये हमारे शरीर की जो भी खून है, ब्लड है, वो पेट की तरफ़ भागता है, क्योंकि पेट को काम करना है। अगर उस समय तुरंत खाने के बाद अगर हम चलने लगे, कुछ करने लगे, तो हार्ट को कितना काम करना पड़ेगा? दुगना, चौगुना काम करना पड़ेगा। और जिनको कोई पुरानी समस्या है, फिर उनके लिए तो हार्ट को बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है। पर अगर हम उसको थोड़ा विश्रांत करें, थोड़ी उसको रेस्ट दे दें, तो बाद में वो एनर्जेटिक हमको अपने आप लगता है। पर अगर हम तीस मिनट के ऊपर सोएँगे, लेटेंगे, तो फिर वो कफा बढ़ जाता है।
या आलसीपन हमारे शरीर मन में आ जाएगा। फिर उठने को मन नहीं करेगा, उठोगे तो फिर ठीक नहीं लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा कि इतना मैं दो घंटा सोया था, फिर भी उठने के बाद में मेरा शरीर तो अभी बहुत भारी हो गया है और मन तो काम नहीं कर रहा है। <laughs> कुछ गरम गरम तो फिर लोग चाय पी लेते हैं, तो वो भी इतनी अच्छी बात नहीं है। सो नाउ जब ये ऋतु बदलता है टू फॉल, द हम लोग गरम गरम चीज़ें को मानते हैं, हमारा दिल जाता है कुछ गरम खाए, गरम पिए। एंड द टेस्ट जो है, टेस्ट मीन्स जो सिर्फ खाने में मजा आता है वो नहीं, आयुर्वेदा में सिक्स टेस्ट मानते हैं। किसी को पता होगा तो आप चार्ट में लिख दीजिए कौन से सिक्स टेस्ट होते हैं। हमने पिछले सेशन में थोड़ा उसको कवर किया था। तो ऋतु संधि, सो ऋतु संधि में सो द सिक्स टेस्ट जिन्होंने नहीं लिखा है हम बता देते हैं कि एक तो होती है सॉल्ट, सॉल्टी, दूसरी होती है स्वीट, मीठी, खट्टी, तीसरी सावर, और pungent and astringent and bitter. Bitter means कड़वा, एस्ट्रिंजेंट मीन्स जो खाने के बाद ऐसे मसूड़े को हमको सिकुड़ जाते हैं, फ्रेशनेस आ जाता है, और पंजेंट जो थोड़े स्ट्रांग होते हैं। तो ये सब आयुर्वेदिक खाना जिसको हम बोलते हैं उसमें ये सब छह चीज़ें आती हैं। अभी हींग है फॉर एग्जांपल, सो हींग को दोनों क्वालिटी आ सकती है, एस्ट्रिंजेंट भी है, पंजेंट भी है। अनारदाना है, अनारदाना खाओगे तो अनारदाने को एस्ट्रिंजेंट क्वालिटी है। तो जब हम नॉर्मली कोई भी जो देसी खाना, इंडियन खाना जब हम देखते हैं, अलग-अलग साउथ हो या नॉर्थ हो या ईस्ट हो या वेस्ट हो, उसमें सही बैलेंस दिखाई पड़ता है, क्योंकि वो हमारी ट्रेडिशन है, कल्चरली उसको यूज़ किया गया है। नाउ इसमें जो है कि जब सीज़न बदलेगा तो उस समय दो हफ्ता सीज़न चेंज होने से पहले और दो हफ्ता सीज़न जब बदलेगा तो चार हफ्ते के लिए हमने ऋतु संधि को फॉलो करना है। जैसे क्या है, दोपहर में समर जैसा, रात को ठंडी जैसा। और आठ दिन के बाद जैसे जो क्लोजर एट डेज होते हैं, आठ दिन पहले सीजन चेंज होने के और आठ दिन सीजन चेंज होने के बाद इम्यूनिटी के लिए बहुत डिफिकल्ट होते हैं, बॉडी को बहुत ट्रांजिशन लगती है। और उस समय में अगर हमने उसको सपोर्ट किया तो हमको बहुत स्वास्थ्य पूरे साल तक या नेक्स्ट ऋतु चेंज होने तक मिल सकता है।
नाउ बिकॉज़ ये पित्ता गर्म है तो हम ठंडी में जा रहे हैं, है ना? तो जैसे गर्मी में बैठे तो ठंडी में जा रहे हैं, तो हमको कुछ चीज़ें तो बदलनी पड़ेगी, अदरवाइज उसमें गड़बड़ हो जाएगी। अगर हम गर्मी में बैठे थे तो हमने बहुत हल्की शर्ट पहन के रखी, टी शर्ट है ना, हल्का था। और अगर अभी ठंडी में जा रहे हैं तो हम कोट लेंगे कि नहीं लेंगे? लेंगे ना। तो इसी कारण फिर खाने में भी अगर गरम मसाला पूरे साल भर खा सकते हैं क्या? नहीं, क्योंकि उसका असर कुछ अलग ढंग से होगा। तो वो भी चेंजेस हमने करवाने हैं। नाउ जब पित्ता गर्मी में हम बहुत देर बैठे तो शरीर में बहुत गर्मी हो गई, मन में भी गर्मी हो गई, गुस्सा बहुत जल्दी आता है समर में। तो जिनको गुस्सा आता है उनका पित्ता बिगड़ गया है। और क्रिटिकलनेस कि छोटी-छोटी बातों पे लोग बिगड़ जाते हैं, तो वो भी समर की पित्ता की गड़बड़ है। नाउ अगर अभी बहुत गर्म हो गया तो इसको साफ तो करना पड़ेगा कि नहीं करेगा? अगर हमने चपाती बनाई या कोई सब्जी बनाई तो जो कढ़ाई होती है उसको बिना धोए हम दूसरी सब्जी बनाएंगे नहीं ना, तो हम उसको साफ करेंगे। और अगर पहले में कोई अलग मसाला डाला था, वो तो गर्मी के लिए ठंडा करने वाला था, अभी जो ठंडी है तो गर्म करने वाला मसाला पड़ेगा, तो जो कढ़ाई है उसको तो ठीक से धोना पड़ेगा। तो ये शरीर हमारी कढ़ाई समझ लीजिए, तो अभी हमने उसको ठीक से ठंडा किया था तो अभी इसको गर्म करना पड़ेगा। और हम समझते हैं कि ये तो एक महीना तो ऐसे ही चलने वाला है, तो अगर इसको हम तुरंत ठंडा कर ले तो रात को बहुत गड़बड़ हो जाएगी, और उसको बहुत गर्म कर ले तो दोपहर में परेशानी हो जाएगी। तो इसके लिए ये सेपरेशन, इसको विभाग करना बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ हमको ड्राई स्किन को ठीक करना है, कॉन्स्टिपेशन है उसको ठीक करना है, जो दर्द होंगे जॉइंट में अर्थराइटिस उसको ठीक करना है, कोल्ड अस्थमा उसको अवॉइड करना है, एंग्जाइटी हो जाती है उसको ठीक करना है। और इसमें जो है मन की फोकस बहुत कम हो जाती है, तो वो फोकस को भी हमको ठीक करना है। नाउ इसको कैसे करें, तो इसको ये फॉल को डिटॉक्स करें। तो फॉल डिटॉक्स क्या होता है, कोई जानता है डिटॉक्स में क्या करते हैं?
क्या कर सकते हैं? आप लोग करते हो, बहुत सारे लोग करते हैं। अगर हम बता देंगे तो आप हंसोगे कि हाँ मैं तो करती हूँ। <laughs> तो गरम गरम पीने के लिए मन करता है। एंड इसमें जो है कि हम स्लोली ये जो है कि वाता धीरे धीरे आने लगा है तो वाता को शांत रखो, ठीक है ना? अगर कोई सांप नजर आता है तो उसको हम क्या करते हैं, शांति से उसको पकड़ लेते हैं और उसको काबू में रखते हैं। क्योंकि सांप के लिए एक डेफिनेशन है कि अगर हम उसको पकड़ो तो वो काटता है, छोड़ दो तो भाग जाता है। <laughs> तो उसको कैसे काबू में रखना है, तो उसको बताना है कि हमारी सुनो तो ठीक रहेगा सब कुछ, है ना? एंड सो इसके लिए जो भी खाना हम खाएंगे वो इसी ढंग से होना चाहिए। तो इसको मैं आपको थोड़ी आइडिया दूंगा कि इसमें हमारी दिनचर्या कैसी रहनी चाहिए। तो एक तो है कि सुगंधी ऑयल्स होते हैं, एरोमा ऑयल जो होते हैं, उसको नींद के समय यूज करते हैं। पिलो पर थोड़े डाल दो, जैसे नीलगिरी का तेल है और लेमन ग्रास है, ऑरेंज है, लैवेंडर है, इसको हम थोड़ा स्प्रिंकल करेंगे, स्पेशली यूकेलिप्टस के ड्रॉप्स डालते हैं तो आप सब जानते हो साइनस वगैरह खुल जाता है। और रात भर हम उसको पिलो पर इधर उधर नेक होगी तो स्मेल करेंगे, ठीक है। और बिना कुछ दवाई हमारे शरीर को उसका फायदा होता है। ना जब हम लोग खाना बनाते हैं, जब लोग हम खाना बनाते हैं तो क्या होता है, जब हम देखते हैं, मैंने कोथमीर देखी तो मेरे मुंह में पानी आ गया, मेरे को तो नाम लेके ही पानी आ रहा है। <laughs> नींबू और अदरक और संतरा, ऐसे अगर हम बोलेंगे तो मुंह में ऑलरेडी पानी आने लगता है। आता है कि नहीं आता? पर आपके सामने कहाँ है? कोथमीर है आपके सामने, संतरा है आपके सामने, पर नाम से ही हमारे मस्तिष्क में वो चेतना जागृत हुई कि हाँ मेरे को तो कोथमीर बहुत पसंद है। ऐसे मन बोलता है कि कब ला रही हो, कब बना रही हो, <laughs> किसमें डालोगी, ढोकले के ऊपर डालोगी या खांडवा के ऊपर डालना है या मुठिया करना है, जो भी है हम बनाएंगे उसके बारे में हम सोचेंगे। तो मन से डाइजेशन कहाँ शुरू हुआ? मन में शुरू हुआ। जो मुझे खुशी हुई कि वाह ये तो ढोकला तो मेरी बहुत you know मुझे बहुत पसंद है तो मेरा मस्तिष्क मेरे पेट को तैयार कर रहा है। तो ढोकला बनने में तो दो, एक दो घंटा लगेगा। और वो मैंने सुबह तो देख लिया था कि मेरी फ्रेंड है या मेरी नानी है या मेरा हस्बैंड है, वाइफ है, जो भी है, वो ढोकले का उसने बना के रख दिया है, डो बना के। तो मेरा पेट तो तैयार हो गया ढोकला खाने के लिए, है कि नहीं? अभी तो बना ही नहीं है, बनेगा दो घंटे के बाद में। पर पेट ने तैयार कर लिया बिकॉज़ पेट को पता है कि ढोकला डाइजेशन करने के लिए क्या ज़रूरी है, ठीक है? अगर हम रोटला बनाएँगे तो रोटला डाइजेशन करने के लिए क्या चाहिए, वो पेट को पता होता है। और जो ढोकले को डाइजेशन करने के लिए लगता है वो रोटले के लिए शायद नहीं लगता है। अगर राइस को जो लगता है वो रोटले के लिए नहीं लगता है। तो इसको बोलते हैं गट इंटेलिजेंस, कि जो गट की सोचने की जो शक्ति है वो उसी में आती है। फिर एक होता है, इसको अभ्यंगा हम करते हैं, और वो अभ्यंगा है तो हम सिखा देंगे उसको, सब लोग कर सकते हैं। और आइडियली अभ्यंगा तेल के साथ करते हैं, पर अभ्यंगा विदाउट तेल के साथ भी हम सिखाते हैं कि उसको उद्वर्तन बोलते हैं। तो नॉर्मली हम पाउडर यूज़ करते हैं, पर ये घर्षण इसको बोलते हैं कि जिसको ये करके तो हम एक्चुअली हम उसको प्रैक्टिस करेंगे। तो पहले हम स्लाइड खत्म कर ले, फिर उसके बाद उसके ऊपर जाएंगे। और फिर इसको होता है नस्या। तो आइडियली जो होता है कि आयुर्वेद में माना जाता है बहुत सालों से, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, कि जो दवाई देने का सबसे अच्छा मार्ग है नाक। मुंह में खाने से अच्छी बात है नाक, और सूंघने से भी दवाई इफेक्टिव होती है। जैसे मैंने बताया कोथमीर का जैसे सुगंध आया तो मेरा जो शरीर है उसको खाने के लिए तैयार हो गया। तो इसी के साथ ये अलग-अलग स्मेल्स, और उसके लिए कॉमनली यूज तेल होता है, उसको बोलते हैं अणु तेल, अणु ए एन यू, अणु तेल सब जगह मिलता है। आप ऑनलाइन सर्च करोगे और हम लिंक भी दे देंगे, आपको चाहिए होगा। तो ये अणु तेल कभी-कभी ना बहुत सारे लोगों को गड़बड़ लगता है कि नाक में तेल कैसे डालें, बूंदे डालनी है। मुझे भी जब मैं बच्चा था तो मेरे को बहुत परेशानी लगती थी, मैं तो बहुत झगड़ता था कि मत डालो मत डालो, आप जो चाहे मैं कर दूंगा। मेरी नानी को बताता कि तुम तेल मत डालो। पर फिर नानी ने मुझे सिखाया कि जो हमारी पिंकी है तो पिंकी को आप तेल लगा दो और नाक में डालो। और हमारी नेचर, प्रकृति इतनी पावरफुल है कि ये जो इस पर जो तेल आएगा पिंकी के ऊपर, ये पिंकी बिल्कुल सही हमारे नाक में आ जाएगी और हमारी पिंकी ही हमारे नाक में आएगी। अगर मैंने मेरी पिंकी दूसरी की नाक में डालने की कोशिश की तो वो शायद छोटी होगी या बड़ी होगी। <laughs> है कि नहीं? सब हंस रहे तो सबको पता है। सो, इसके बाद में जैसे होता है कि सेसमी ऑयल जो होता है, तिल का तेल, सो आयुर्वेद में तैलम, तैलम मीन्स तिल। सो ये जो ऑयल है तैलम, वो तिल से आया है। तो इसको भी हम स्निफ करते हैं थोड़ा हल्का सा ताज़ा ऑर्गेनिक सेसमी ऑयल को, और उसको हल्का सा स्प्रे भी कर सकते हैं, नेति के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। और यूजुअली उसके लिए थोड़ा सुपरविजन जरूरी है और थोड़ा सीखना जरूरी है, तो इसलिए उसके ऊपर हम ज़्यादा एम्फोसिस नहीं करेंगे। पर नस्या एवरीबडी, सब लोग कर सकते हैं, क्योंकि नाक अगर ड्राई हो गई तो एलर्जी जल्दी पकड़ लेगी, बट अगर नाक बिल्कुल अच्छी स्वास्थ्य है तो बैक्टीरिया ये है सब कुछ साफ जल्दी हो जाता है। आपको पता है कि अगर स्टोन को धोना है तो तुरंत थोड़े हल्के पानी से निकल जाएगा, कारपेट को धोना है तो, तो गड़बड़ हो जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है, अभी सब जगह में जो आप इंडिया से हो या दूसरी जगह से हो या अमेरिका से ज्वाइन हुए हो, रात को जल्दी सोना बहुत ज़रूरी है। तो ब्रह्म मुहूर्त नहीं, पर एटलीस्ट कम से कम हमारी जो लोकल सनराइज होती है उस समय पे उठ जाइए। आयुर्वेद में एक बताया है कि चरक को किसी ने, उनके सब विद्यार्थी थे डिसाइपल, उन्होंने पूछा कि टीचर जी आप हमको बता दीजिए एक ही बात, दस बातें मत बोलिए कि हम स्वस्थ कैसे रहे। तो उन्होंने उनको बताया, आ, नहीं, और उन्होंने पूछा कि इसको कोई चार्ज भी ना हो, वो करने में भी आसान हो, वो सबको लग जाए, ऐसे ना हो कि कोई ना छूट जाए, बच्चा हो या सीनियर हो या वुमन हो या मैन हो या जो भी हो, सबको अच्छा हो जाए, ऐसा नुस्खा क्या है? तो चरक जी ने उनको बताया एक ही नुस्खा है कि सुबह को सनराइज को उठ जाओ। लाइट योगा स्ट्रेचेस, हल्की योगा करनी भी बहुत जरूरी है, क्योंकि उससे टाइटनेस जो शरीर में आता है वो निकल जाता है। और जो वॉक होता है आधा घंटा डेली करना जरूरी है। और रेगुलर खाना, रेगुलर खाना, regular meditation, sleep and exercise. अभी जो कोई नई स्टडीज आई है उसमें हमको पता चलता है कि जो एक बार ध्यान लगाते हैं उससे आपको 40 टू 50 परसेंट हार्ट डिसीज की रिस्क कम हो जाती है। जो लोग दो बार ध्यान लगाते हैं उनको 60 टू 75 परसेंट हार्ट डिसीज की रिस्क कम होती है। कितना फर्क हुआ? ऑलमोस्ट दुगना। तो आप दो बार ध्यान लगाओगे तो आपकी हार्ट डिसीज की रिस्क दो गुना डबल कम हो जाएगी। एक बार करोगी तो फिर भी फायदा होगा। और नींद भी बहुत जरूरी है। अभी नींद के बारे में भी बहुत सारी मिस इन्फॉर्मेशन होती है। जब हम सोते हैं तो रियल स्लीप तो डेढ़ घंटे की होती है। ना आपको बहुत चमत्कार लगेगा, पर बाद में का जो काम होता है वो सब सफाई का काम होता है। दिन भर हमने जो भी अनुभव किए हैं, हमको जो अनुभूति हुई है, उसको ब्रेन को सॉर्ट करना पड़ता है। अच्छे अनुभव आए, बुरे अनुभव आए, हमको कुछ बुरा लगा, हम मन में हमको कुछ हर्ट हुआ, तो उसको तो मन ठीक करता है कि नहीं करता है? और जो मन ठीक नहीं कर पाता है तो फिर हमको एक्सटर्नल एड्स करते हैं। फिर हम गुरु के पास जाते हैं या दीदी को मिलते हैं और दीदी को बोलते हैं, दीदी मुझे परेशानी हो रही है। फिर वो दीदी सुनेगी और बताएगी तुम ऐसे करो ऐसे करो, नहीं तो वो एश्योर करेगी कि कुछ करना जरूरी नहीं है, तुम शांति से रहो, हम तुम्हारे साथ हैं। तो मोरल सपोर्ट से ही हमको अच्छा लगता है, है कि नहीं? तो अलग-अलग लेवल के साथ वो होता है। तो अगर हम ठीक से सोएंगे नहीं तो सफाई ठीक से होगी कि नहीं होगी? अगर कोई मॉपिंग कर रहा है और हम बूट पहन के चल रहे हैं जहाँ वो मॉप कर रहा है, तो कैसे लगेगा? फ्लोर एकदम चमकेंगे कि हमारे फुटप्रिंट नजर आएंगे, है ना? तो जब हम उठते हैं तो जिनकी ये एनर्जी क्लीनिंग प्रोसेस ठीक से पूरी नहीं हुई है, उनको क्या होता है? उनको रेसिड्यूअल प्रॉब्लम हो जाता है। नाउ खाने को हम कैसे रखें? तो ये बहुत जनरिक गाइडलाइन है, ये इंडिविजुअल नहीं कि जनरल अंडरस्टैंडिंग कि जो इसमें कूलिंग स्पाइस एट लंच, जो खाना ठंडा करता है वो मसाले करे। एक दो साइंस की स्लाइड्स है वो मैं निकालता हूँ, तब तक अगर आपको इसमें और कोई क्वेश्चन है तो आप बताइए।
क्वेश्चंस आए हैं चैट में। पूछते हैं कि एक तो बताया कि दमे की बीमारी अभी बढ़ जाती है तो क्या करना चाहिए। दूसरा है कि विंटर बहुत कोल्ड होता है जहाँ पे ये रहते हैं, माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री, तो ऐसे विंटर में आ, कैसे ड्राइनेस से बचे।
राइट, ठीक है, ठीक है, हम जाएँगे। एक स्लाइड में आपको पहले दिखाता हूँ और फिर हम जाते हैं।
फिर आपने कहा कि ये सीज़न में कुछ जो भी किया है वो एक छोड़ के बाद में वाली सीज़न में असर करेगा, तो अक्सर स्प्रिंग में एलर्जीज बहुत होती है, तो अभी क्या करें जो स्प्रिंग में एलर्जी ना हो।
असर करेंगे। राइट राइट, बिल्कुल है। तो ये सब हम जो बताएँ कि जो सिंपल बातें हम बोल रहे थे, तो सो हमने देखा कि हम जब ट्यून इन करेंगे तो ये जो है कि हमारी पूरी लाइफस्टाइल, माइंड, बॉडी अपने आप उसके साथ कोलैबोरेट करेगी। तो इसमें कुछ रिपीट होगा तो उसको मैं छोड़ दूँगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है। और देखिए कि अभी ये सीज़न में कैसे कैसे हमारे जीन एक्सप्रेस होते हैं। तो आप देखो कि यहाँ पर ऋतु कौन सा है, जनवरी से लेके दिसंबर तक, और सबको इसका साइंस तो नहीं समझ में आएगा, पर एटलीस्ट आपको दिखेगा कि नेचर कैसे हमारे साथ कम्युनिकेट करता है। तो अभी देखिए कि फैट टिश्यू के ऊपर जो जीन का एक्सप्रेशन है कि ये सीज़न अभी देखिए जो नीचे दिख रहा है जुलाई अगस्त है ना, तो उसके अनुसार जून जुलाई अगस्त, और हार्मोन रिसेप्टर्स में जीन कैसे बदलते हैं। और अभी ये एग्जाम्पल सबको समझ में आएगा, बहुत आसान है कि इसमें जो पहला वाला है वो यूनाइटेड किंगडम है, और बहुत सारे लोगों के अस्थमा के लिए पेशेंट्स थे कि समर एंड विंटर अस्थमा होता है। तो यूके में जैसी है और ऑस्ट्रेलिया है और यूनाइटेड स्टेट्स है, तो जो यूएस में जो पैटर्न वेदर का होता है उसका उल्टा ऑस्ट्रेलिया में होता है, होता है ना। तो आप जो जीन की एक्सप्रेशन देखो कि जो यूनाइटेड किंगडम में जो है कितना, जितना ज़्यादा कोई पूछ रहा था ना माइनस टेम्परेचर होगा तो उसका देखिए वो जीन अपने आप एडॉप्ट कर लेते हैं। ना यूनाइटेड स्टेट्स में भी है पर इतनी ठंडी नहीं है जितनी वहाँ थी, है ना। तो ब्लू कलर अलग दिखता है। और ऑस्ट्रेलिया में उस समय समर होगा तो देखो जीन उल्टा हो गया है ना। तो उसका जो साइंटिफिक डिस्क्रिप्शन ना भी समझ में आए तो आपको समझ में आया इसमें कि ये जो टिपिकल मंथ्स है कि इसके मंथ के साथ जीन उसको अडॉप्ट कर लेते हैं, है ना। और How to balance it, तो इसके लिए वाता को मैनेज करना चाहिए। और इसको आप सब भूल गए जो भी हमने बात की, तो तीन बातें आप ले जाना है साथ में, उसको बोलते हैं थ्री आर्स। तीन आर को ले जाना है। क्या क्या है? Routine, rhythm and regularity. So daily routine, दिनचर्या। रिदम क्या होता है कि शरीर मन को सुनो, मन बोल रहा है कि मैं सुस्त हो गया तो उसको चेतन करो, ज़्यादा एक्साइट हो गया है तो उसको काम करो। तो मेडिटेशन करो तो आपको सोचना भी नहीं पड़ता है कि उसको ज़्यादा हो गया है, कम हो गया है। मेडिटेशन के बाद अपने आप ठीक हो जाता है। वैसे ही ठीक से खाना खा लो, खिचड़ी खा लो, सूप पी लो, ताज़ा सब्जी खा लो, तो अपने आप पेट भी हैप्पी हो जाता है। और हमने बोला उसको गट बायोम बोलते हैं कि जिसमें हमारी जो इंटेलिजेंस है वो गट में होती है, पेट में होती है। तो ये तो आयुर्वेद बहुत सालों से, जब से आयुर्वेद है, वो आयुर्वेद पहले से बोलता है कि the highway to the health goes to the stomach, कि अगर पेट हैप्पी है तो पर्सन हैप्पी है, सब मानते हैं। तो कोई हम शादी में जाएँगे या कॉन्फ्रेंस में जाएँगे या रिट्रीट में आएँगे तो सबसे पहले लोग क्या बोलते हैं कि दीदी ने क्या खाना बनाया था, <laughs> दीदी ने क्या बोला था वो तो ठीक है, पर खाना बहुत अच्छा था तो बहुत खुश हो गए। फिर दीदी ने तो बहुत अच्छी बात भी की, बहुत अच्छा म्यूजिक बोला और बहुत अच्छा मुरली क्लास किया। होता है कि नहीं होता है? तो मन भी खुश हो गया, पेट भी खुश हो गया। पर जब खाना एक आध बार ठीक नहीं हुआ, फॉर एग्जाम्पल ऐसे तो कभी तो मैंने देखा नहीं है, तो क्या होगा? तो इतना संतोष मैं भी सबको नहीं होगा क्योंकि उसमें गड़बड़ है। तो ये जो है, इसमें जो हम जिस ढंग से इसको रिएक्ट करते हैं, मैं थोड़ा फास्ट स्लाइड को रोल करता हूँ। तो इसमें जो तीन टाइप की इम्यूनिटी हमको आती है, तो दैट इम्यूनिटी एंड डाइजेशन तो तीन टाइप की होती है। एक तो हेरिडिटरी, कि अस्थमा अटैक, एलर्जीज आपके जीन्स में है, तो उसके लिए बहुत लिमिटेशन है, हम ज़्यादा नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो आपकी प्रकृति है। दूसरा होता है कि ये हर साल हर फॉल में मुझे गड़बड़ हो जाती है, तो उसके लिए बहुत सारे हम कर सकते हैं। तीसरी बात है कि एज के साथ होता है। जब हम बच्चे हैं, छोटे-छोटे बच्चों को या सीनियर एज में बीमारी जल्दी आ जाती है, आती है ना, और जिनकी लाइफस्टाइल ठीक नहीं है उनको भी ये बीमारी जल्दी आती है।
सो दैट हम लोग इसको बोलते हैं कि हम लोगों को इसको एंड्योरेंस करना है और ये इम्यूनिटी हम ऐसी बढ़ाए कि जिसके साथ ये तीनों, तो इसको जो संस्कृत नाम है हेरिडिटरी उसको बोलते हैं सहज, जो सीजनल होती है उसको बोलते हैं कालज, और जो इस्टेब्लिश, जो हमारे शरीर में इस्टेब्लिश है उसको बोलते हैं युक्तिकृत। तो ये हेरिडिटी सहज इम्यूनिटी होती है, this is what we are born with and we can not do much, we can do certain level just to keep it going. But the seasonal जो कालज होती है इसमें we can do lot of things and that's the main focus of Ayurveda because of the season and that one reason winter. So अभी तो फॉल ही है, फॉल में अगर हमने ठीक से कर लिया तो हम विंटर में जाएंगे। तो ये सारी स्लाइड्स विंटर की है आगे वाली। So we build a immunity so that digestion is stronger into the cold weather. And, uh, जैसे होता है घर में थर्मोस्टेट होता है ना टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए, तो टेम्परेचर गिर गया तो थर्मोस्टेट ऑन हो गया। तो जैसे टेम्परेचर गिर गया तो अग्नि कम हो गया, मंदाग्नि हो गया, जो कफा की प्रवृत्ति है। जब, अ, पित्ता की प्रवृत्ति है वो तीक्ष्ण हो गया क्योंकि पहले ही गर्म था तो ये तो और गड़बड़ हो गया। और जो वाता वाले हैं उनको तीक्ष्ण अग्नि हो सकता है, जिसके साथ उनका डाइजेशन जो कैपेसिटी है वो सडनली ज़्यादा हो गई या कम हो गई या बहुत अच्छी बैलेंस हो गई। एंड देन, um, जैसे कि, uh, अपने आप वो जागी होती है, फिर इस्टेब्लिश होती है। It's a permanent immunity which can be realize by following diet and lifestyle. अगर आप तीन चार पाँच साल दस साल इसी ढंग से ऋतुचर्या दिनचर्या ऋतुचर्या दिनचर्या पालन करो, स्पिरिचुअल पाथ को फॉलो करो, तो आप इस्टेब्लिश हो गए। फिर रेन और शाइन, आप बोलते हो मुझे तो कुछ नहीं होता है, रेन और शाइन मुझे तो कभी सर्दी नहीं होती है, बोलते हैं ना लोग बहुत प्राउड से। And when we follow this guideline for each season, और इसको बोलते हैं Amrit nectar paste, which is like, uh, Chyawanprash, but it has some special ingredients to that. और ऑलमोस्ट एक पाउंड अमृत नेक्टर पेस्ट बनाने के लिए पच्चीस पाउंड, uh, रॉ इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। सो, आप समझ सकती हो कि ये दवाई की भी वैल्यू कैसी है, उसका बनाने का विधि है, उसके लिए सिद्धि है। तो वो सब जब जिस ढंग से हम फॉलो करेंगे तो ही उसकी बेनिफिट हमको ज़्यादा होगी। And that is where we say कि बला building the strength without any state of the disease. Now, सो, इसमें अभी हम नहीं जाएँगे, पर ये जो है dosha and time of the day, so pitta होता है, तो ये स्लाइड अभी मैं बड़ा नहीं कर सकता हूँ इस पर, बट द टेन टू टू सुबह और रात को पित्ता होता है, दो से सिक्स बजे तक वाता होता है और सिक्स से दस बजे तक कफा होता है। ठीक है, तो ये साइकिल दिन में है, पूरे दिन में ये घूमेगी। तो इसीलिए जब है सबसे ज्यादा अच्छा काम करने का समय क्या है, दस से दो बजे तक। और एक्टिविटी करना, नहाना धोना, काम करना, कुकिंग करना, सबसे अच्छा समय क्या है, सुबह को सिक्स टू टेन। और ध्यान करना, चिंतन करना, म्यूजिक सुनना टू टू सिक्स, है ना, लिटिल नैप करना। तो ये दिनचर्या का बहुत छोटा एग्जाम्पल है। नाउ ये थोड़ा विंटर का है तो हम इसको स्किप करेंगे, पर ये बेसिक बातें होती है कि स्प्रिंग में कफा सीजन होता है, समर में पित्ता होता है, फॉल एंड विंटर में वाता होता है। बट अगर फॉल एंड विंटर में जब बरसात आती है, बारिश आती है और जब बादल आते हैं तो वो वाता कफा बदल जाता है। ठीक है, तो फिर अभी कफा में भी बदलाव आ गया क्योंकि बादल आ गए। जब बादल नहीं है तो बिल्कुल हवा साफ है, तो बिल्कुल आसान हो गए। नाउ तो वार्म एंड कुक फूड, ये सब बातें हमने की, तो इसके बारे में अभी हम नहीं करेंगे, पर मैं भी थोड़ा इसके ऊपर करेंगे कि गुड ईटिंग हैबिट्स क्या होती है। अभी हमारे यहाँ तो हम देखते हैं कैलिफोर्निया में, तो मेरे को तो बड़ा अचंभा होता है कि मैंने दो मिनट इधर देखा तो मैं तो दूसरी लेन में चला जाता हूँ। और लोग तो लिपस्टिक लगाते हैं, सैंडविच भी खाते हैं, कंघी भी करते हैं, तो <laughs> तो पता नहीं इतना सारा स्किल कहाँ से आता है। पर ये सब डेंजरस की अभी बोला कि बस बाथरूम कार में नहीं है, बाकी सब कार में हो जाता है ना, उसके लिए तो रुकना पड़ता है कहाँ पर। तो ये जो बात है कि वो ठीक बात नहीं है। आयुर्वेद बोलता है कि जो चलता है वहाँ खाना नहीं खाना चाहिए। जो भी चलता है व्हीकल में बैठ के खाना खाना अच्छी बात नहीं है। शांति से बैठो, झाड़ के नीचे बैठो, बेंच के ऊपर बैठो, अच्छा वाइब्रेशन हो। और खाना भी जो है ब्रेकफास्ट होता है वो ब्रेकफास्ट होता है, वो पूरी रात फास्ट किया तो एकदम बड़ा राजा जैसे नहीं खाने का, है ना। तो ब्रेकफास्ट को खाना है, भगवान ने जो खाना बनाया है, क्या बनाया?
कि ताज़ा खाना है, फ्रूट्स, नट्स, पोरिज, हल्का सा पोरिज, वो ब्रेकफास्ट बहुत हो गया। उपमा, इडली ऐसी छोटी छोटी जो गर्म होती है वो अच्छी चीज़ होती है। जो लंच होता है वो राजा जैसे खाइए। तो हम बोलते हैं कि ब्रेकफास्ट होता है वो मिडिल क्लास जैसे खाइए, सब कुछ होता है बट बहुत ज़्यादा नहीं खा सकते, अफोर्ड नहीं कर सकते, महँगा है, तो थोड़ा थोड़ा सबको थोड़ा थोड़ा खाओ। लंच है राजा जैसे खाओ, सब कुछ अफोर्ड कर सकते हैं, जितना आप चाहो खाओ लंच को। और जो डिनर है बेगर जैसे खाओ, उसी को हम बोलते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग, है ना, कि गैप रखो, सूरज डूबने के बाद नहीं खाने का, जैन लोग जैसे फॉलो करते हैं उसी के साथ। तामसी फूड नहीं खाओ, जो जमीन के नीचे उगता है उसको सूरज नहीं लगा है तो वो तामसी फूड है, तो उसको रात को खाएँगे तो वो तमस के साथ तमस अच्छी बात नहीं है। अभी कितना खाए, अभी मैंने बोला राजा जैसे खाओ तो आप बोलोगे तो मैंने तो ट्रक भर खा लिया। <laughs> नहीं, वैसे नहीं। तो जो हमारी मुट्ठी है, तो अंजलि दोनों हाथ, अगर मेरे दूसरे हाथ में फोन है वो प्रेजेंटेशन का, तो मैं दोनों नहीं दिखा सकता। तो अंजलि जिसको बोलते हैं, तो अंजलि दोनों हाथ जुड़ा के जितना आएगा उतना हमारे पेट का साइज है, और पेट भी मसल है तो ज़्यादा खाएँगे तो फूल जाता है, स्ट्रेच हो जाता है। तो इसीलिए हम बोलते हैं पेट को हिला, हाथ घुमाते हैं कि बहुत ज़्यादा खा लिया <laughs> क्योंकि मसल बहुत टाइट हो गई, जो कैपेसिटी थी, जैसे मैं दो पाउंड की बैग ले गया जिसमें आता है मैंने पाँच पाउंड डाल दिया, तो थोड़ी बैग गड़बड़ होगी कि नहीं होगी, है ना, क्योंकि कैपेसिटी नहीं है। और don't skip meal in this time, meal skip करना इतनी ठीक बात नहीं है। और उसमें 50% solid food, 25% liquid, 25% leave it for the ether, no matter what season it is. And then जो लास्ट का खाना है डिनर, सोने से पहले तीन से चार घंटा पहले खाना चाहिए। एंड आई लोग बोलेंगे स्नैक के लिए क्या खाएँगे, कुछ नहीं, आयुर्वेदा में स्नैक होता ही नहीं है। ठीक से खाना खाया है तो स्नैक लगता ही नहीं है। और nuts are very good for the vata. Now इसमें हम नहीं जाएँगे।
है कि नट्स को सोक करके ही खाया जाता है थ्रू आउट
या नट को मोस्टली हम नट को सोक करें या नट को रोस्ट करें, फिर उसी से वो होता है, क्योंकि अगर हम उसको नहीं करेंगे फायर या तो उसकी डाइजेशन नहीं होती है। और दूसरी बात है कि नट्स को आ, उसके जो गुण है वो थोड़े से अलग हो जाते हैं, लाइट हो जाते हैं डाइजेशन के लिए। सोक करने के भी अलग अलग फायदे होते हैं, बट जैसे वॉलनट है फॉर एग्जांपल, तो वॉलनट को हम सोक भी नहीं कर सकते हैं और उसको रोस्ट करना भी इतना आसान नहीं है, है ना। तो ऐसे कुछ नट को एक्सेप्शंस है, पर जो भी नट को जो नॉर्मली हम रोस्ट कर सकते हैं उसको रोस्ट करो। आलमंड जैसी बातें होती है, हम उसको सोक करते हैं। So now dealing with the Vata mind, so cause restlessness, anxiety, so diet helps for the restless mind. जो पेट में है वो मन में है, जो मन में है वो पेट में है, मानते हो ना? जो खाने को दिल करता है वो पेट में डालते हैं, जो पेट में है वो मन को बनाता है। सात्विक खाना खाए तो सात्विक विचार आएंगे, बहुत मिर्ची खाई तो बहुत गुस्सा आएगा, फिर मुंह खोलोगे तो आग ही निकलेगी। <laughs> शांति नहीं। तो इसीलिए मेडिटेशन, योगा, ये सब बातें उसके साथ करनी चाहिए। अवॉइड ओवर स्ट्रेचिंग कि एक के साथ दूसरी अपॉइंटमेंट नहीं रखे। सप्लाई लॉट ऑफ वाटर, पानी अच्छा पियो, क्योंकि ठंडी है तो प्यास नहीं लगेगी, तो याद रखना पड़ता है पानी पीना है। और प्रैक्टिस डीप रिलैक्स ब्रीदिंग, क्या रेगुलर प्राणायाम करो दिन में दो बार। तो एक मैंने कहाँ से देखा था कि देखो ये बिल्ली बुद्धा के सामने बैठी है, बोले कि तुम मुझे बहुत दिखा रहे हो, क्या कर रहे हो, I can do this all day. <laughs> मैं भी बैठ सकती हूँ शांत, है ना। तो मेडिटेशन करना, ध्यान करना कोई मुश्किल बात नहीं है कि जो राइट एनवायरनमेंट में हो तो बिल्ली जैसी जो कभी शांति से इतनी बैठेगी भी नहीं, वो भी फोकस करती है, वो भी देखो कि वो देख रही है कि ये क्या कर रहा है, है ना। ये कोई स्टडीज है, वहां नहीं जाएंगे कि कैसे उसके बेनिफिट होते हैं, पर इसको एक लास्ट वाली चार्ट है। हाँ, तो ये मसाज का हम एक्चुअली दिखाएंगे, ये कोई मर्मा की पॉइंट्स है, तो अभी हमारे पास इतना समय नहीं है, पर मर्मा के बारे में भी हम कभी बात करें। मर्मा ऐसे पॉइंट होते हैं कि जिसको टच करने से या हल्का तेल लगाने से, एरोमा लगाने से पूरे हमारे शरीर मस्तिष्क के ऊपर उसका बेनिफिट होता है। सो अभी इसके ऊपर थोड़ा हम फोकस करेंगे। सो अभी आप वाता पित्ता के होंगे तो इसके लिए क्या करना है, जो सबके सवाल थे तो इसके आंसर इसमें कंडेंस आ जाएंगे।
कि एक्सरसाइज क्या करनी है तो अगर सॉरी अगर आप वाता के टाइप के हो तो हल्की एक्सरसाइज करो, पित्ता के हो तो मॉडरेट करो, कफा के हो तो ज़ोर लगा के करो, कोई बंधन नहीं, कफा बॉडी। तो ये वाता पित्ता कफा मुझे क्या है, कैसे समझेगा? जो लीन एंड थिन बिल्ट है वो वाता वाले हैं, जो मीडियम बिल्ट है वो पित्ता वाले हैं, और जो हैवी बिल्ट है कफा वाले हैं। तो अभी हम बोलेंगे कि अभी मेरा संतुलन है कि नहीं संतुलन है, कैसे समझूं? मुझे तो आयुर्वेद इतना पता नहीं है। तो खुद को पूछिए, मैं जब 16 साल का था तब कैसे था, और वो इमेज को ले आओ और अभी बोलो मैं 60 साल का हूँ या तो तो 60 साल की मेरी इमेज शरीर वो 16 साल से कैसी मिलती है, जुलती है कि नहीं होती? और अगर नहीं जुलती है तो <laughs> कुछ गड़बड़ है। तो कोई भी 16 साल के जैसा तो नहीं दिखेगा, पर अगर 16 साल की उम्र में हम वाता थे और अभी कफा बन गए तो क्या हुआ? असंतुलन लाइफस्टाइल से आया है। हमारे कुदरत ने हमको ऐसे नहीं बनाया है, मानते हैं ना कि कुदरत ने हमको ऐसे नहीं बनाया, पर हमने जो आचार विचार रखा उसके साथ हो गया। या मैं कफा जैसे पैदा हुए थे पर अभी वाता बन गए, सडनली वेट लॉस हो गया, तो वो सीनियर एज में नॉर्मली होता है। और daily oil massage, sesame oil, warm oil, moisturising oil like apricot, almond, jojoba oil, ये वाता के लिए। Cooling oil, coconut, castor, coconut pitta के लिए। और स्टिमुलेटिंग वार्म ऑयल्स जैसे सरसों का तेल, that is for the kapha type. और जो सेसमी का तेल है वो सबके लिए अच्छा है, कोई बात नहीं। अभी जो मॉइस्चराइजिंग है वो स्किन के लिए जरूरी है, फेशियल स्किन वॉश करने के लिए पित्ता वाता का होगा तो ओटमील बहुत मॉइस्चराइजिंग होता है। जब हम बाथ लेते हैं तो पोटली बनाओ ओटमील की, पानी में डालो तो वो हमारी त्वचा को स्मूथ कर देता है। और जो है पित्ता के लिए मिट्टी लगाओ, और जो कफा के लिए लुफा स्पॉन्ज या बेसन का आटा उसके साथ करो। एरोमा थेरेपी जैसे वाता के लिए फ्लोरल हर्बल वाटर, पित्ता के लिए रोज एंड सैंडलवुड, कफा के लिए गर्म करने वाले होंगे। और कवरिंग वाता के लिए वार्म एंड कवर रखो, पित्ता के लिए मिनिमम रखो जहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्म ना हो। फैब्रिक कौन सा वाता के लिए जो होता है, सिल्क एंड वुल का फैब्रिक अच्छा है।
और जो पित्ता के लिए cotton soft and light, so अगर पित्त प्रकृति है तो soft and light cotton pastel colours. और ग्रीन्स एंड वेजीज वाता के लिए प्लेंटी खाओ और थोड़ा आँच लगा के खाओ, कच्चा खाना से वाता बढ़ जाता है। पित्ता के लिए भी थोड़ा हल्का लगाओ तो पित्ता के लिए डाइजेशन आसान होता है। कफा के लिए उसको भी आ, उनको इतना प्रॉब्लम, क्योंकि उनका डाइजेशन यूजुअली स्लो होता है तो उसको सपोर्ट करना जरूरी है। फ्रूट्स दोनों के लिए इतना स्पेसिफिक नहीं, बट पित्ता के लिए स्वीट एंड जूसी फ्रूट अच्छे होते हैं। और स्पाइसेस जो है क्यूमिन, कोरिएंडर, टर्मेरिक पित्ता वाता के लिए, और cumin, coriander, fennel and liquorice, avoid hot spicy food like chilli for pitta people. और cumin, coriander, turmeric, black pepper, ginger, ये वाले मसाले यूजुअली कफा के लिए अच्छे होते हैं जो स्टिमुलेटिंग है। और वाटर वार्म और रूम टेम्परेचर वाता के लिए, और रूम टेम्परेचर पित्ता के लिए, और वार्म और रूम टेम्परेचर कफा के लिए। तो ये बहुत बेसिक बेसिक गाइडलाइन हुई।
क्वेश्चन है कि जॉइंट पेन के लिए क्या किया जाए?
हाँ जी। राइट,
आपके पास कुछ पल होंगे अभ्यंगा एक्सप्लेन करने के लिए, वो क्या है?
नहीं बिल्कुल करेंगे, आ, क्योंकि अभ्यंगा और एक स्पेसिफिक टेक्निक हम बताएँगे कि जिससे पूरा एनर्जाइज हो जाएगा। अभी हम ऑलमोस्ट डेढ़ घंटा बैठे हुए, कुछ किया नहीं, सुन रहे हैं। हाथ को पहले जमा लो जैसे हम नमस्ते करते हैं। अगर आपको जिनको तेल लगाना है वो तेल भी लगा सकते हो, और इसको बहुत प्यार से कि जो आप क्या बोलते हैं उसको, लाइट देखो हाथ में, देखो हाथ को कि जो भी किरण आ रही है ऊपर से आ रही है, क्योंकि हाथ जगन्नाथ <laughs> होता है। तो बहुत प्यार से करिए इसको, जैसे कोई रोटली बना रहा है कोई। और ये जो है एक एक उंगली को हम खींचेंगे, ऐसे प्यार से खींचेंगे। हम दूसरे को नहीं मालिश कर रहे हैं, खुद को ही करना है। तो <laughs> बहुत अच्छी स्माइल करिए, सुहास से बोलते हैं, सो स्मित हास्य। सो इसको साइड से खींचिए, साइड से खींचिए, साइड से खींचिए, साइड से खींचिए, साइड से खींचिए। अभी जो नी रिस्ट है इसको सर्कल करें, जैसे बैंगल लगाई है तो बैंगल के साथ, तो ऐसे करिए। और फिर इसको इसको खींचिए, इसको खींचिए, इसको खींचिए और।
चालू बंद चालू बंद चालू बंद। तो अभी दोनों हाथ को ऐसे देखिए, क्या फ़र्क लगता है दोनों हाथों में? कुछ लगता है? मेरे को तो लगता है ये हाथ है ही नहीं। किसको लगता लाइट हो गया कि नहीं?
वेरी लाइट, वेरी
है ना? तो अभी ये साइड को भी ठीक करेंगे, इसको करेंगे ऐसा, ब्यूटीफुल। जिन्होंने अंगूठी पहनी है वो उसको संभल के करिए। और तेल हो तो बहुत आसानी से हो जाता है कि मेरे हाथ पर थोड़ा तेल है।
के लिए कौन सा तेल यूज करना चाहिए जो आपने बताया?
हाँ, जो भी आपके घर हो, तिल का है, आलमंड का है, क्योंकि जो भी न्यूट्रल या गर्म, बट आपकी पित्ता की बॉडी नहीं है तो कोकोनट ऑयल, कैस्टर ऑयल ऐसे नहीं यूज करो। तभी रिस्क।
क्वेश्चन एक ये भी था कि नासिया के लिए अ, क्या एक यही सच
तो ना, सबसे अच्छी बात है कि अणु तेल यूज करो जो कि उसके लिए ही बनाया गया है। और अगर जिनके पास अणु तेल नहीं है वो तिल का तेल लगाओ, ऑलिव ऑयल लगाओ, घी लगाओ, जो भी है, कोकोनट ऑयल लगाओ, कोई बात नहीं। सो नाउ ये भी हाथ को हो गया है ना। तो इसको भी सेम मैंने इधर पाँच बार किया था तो ये भी उतनी बार किया। तो अभी मैंने देखा तो मैंने हाथ पकड़े तो कैसे लगता है अभी कुछ एनर्जी चेंज हुई कि नहीं?
यस।
फ्रेश हो गए कि नहीं? सब अभी डल हो रहे थे, बात कर रहे, स्लाइड के ऊपर स्लाइड चल रही है <laughs> बोले जा रहे, बोले जा रहे। तो अभी कुछ करने का है, है ना? तो सब उठाओ, जो भगवान सोया है उसको जगाओ। तो आरती नहीं बट उसकी पूजा, शरीर पूजा करो। तो इसको मसाज करो। और जिनको कोई मंत्र आता है, गाना आता है, वो बत, वो बोलो, आराम से बोलो, अच्छी बातें चांट करो, जो भी बोलो।
तो अभ्यंगा के अ, कुछ मेजर बेनिफिट्स बता दीजिए।
मंत्रास होते हैं या या और ये ये अभ्यंगा के ही है, तो इसमें आप कर रहे हो, आ, तो जहाँ भी जॉइंट आएगा वहाँ हम सर्कल करेंगे, है ना?
हाँ, क्या? हाँ,
तो ये जॉइंट के नीचे जाएँगे तो अभी हम इसको ऊपर नीचे करेंगे, है ना?
ऊपर नीचे।
ऊपर नीचे, क्योंकि ये लंबा है। फिर अभी एल्बो आ गया तो एल्बो को फिर हम सर्कल करेंगे, है ना? तो हल्का होने दो। फिर अभी फोर आर्म आ गया, इसको हम ऊपर नीचे करेंगे। फिर रिस्ट आ गई, जॉइंट आ गया, इसको सर्कल करेंगे और इसको सिर्फ खींच देंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारे छोटे छोटे जॉइंट हैं, तो इसको भी थोड़ा स्क्वीज कर देंगे तो सब कुछ हो गया। तो अभी पकड़ के देखिए तो फर्क हो गया कि नहीं? बहुत, मेरे तो बहुत लाइट हो गया और ये साइड भारी हो गई। <laughs> तो ये भारी थी, ये मुझे पता नहीं था अभी तक, है ना? पर अभी पता चल रहा है कि मेरे शोल्डर में टेंशन है, क्योंकि हम स्क्रीन पर लगे हुए हैं। तो अभी ये साइड करते हैं तो शोल्डर, राइट शोल्डर पे जाएँगे, मसाज करिए, कोई अच्छे अच्छे मंत्र बोलिए, अच्छी इमेज देखिए, सूरज उग रहा है या चाँद आ रहा है, फुल मून ब्यूटीफुल है, फिर हम वी आर वेरी हैप्पी, खाना तो बहुत अच्छा बना था, अभी भी खुशबू गई नहीं है, मुँह में अभी भी टेस्ट है खाना।
जी भाई जी मुझे मुझे डाबा डाबी साइड ऊपर छोटा सा गुमड़ा निकला निक, निकले निकलता निकला है।
हाँ? या निकलता है। या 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 तो उसके बारे में जैसे इंडिविजुअल किसी को भी क्वेश्चन होंगे तो आप मुझे टेक्स्ट कर दीजिए, मैं आपको बता दूँगा।
क्या करना?
पर ऐसे अ, हर एक को इंडिविजुअल हम नहीं कर पाएँगे इसमें, क्योंकि ये पूरा खत्म करेंगे। पर मैं आपको मेरा नंबर इसमें डालूँगा तो आप उस पर कर दीजिए, फिर मैं आपको भेजूँगा क्या,
अस्थमा के लिए क्या,
या दीदी से मांग लीजिए। हाँ, सो अभी हाथ को यहाँ पर
अस्थमा के लिए क्या करने का?
हम बताएँगे, आप टेक्स्ट करिए।
अस्थमा।
सो ये देखिए,
अशोक भाई उनसे बात कर लेना, वो नंबर देंगे आपको।
हाँ हाँ चलो अच्छा है दीदी।
हम्म।
किस, किसी को किसी के पास नंबर लेना है।
तो
अभी अभी चैट में डालते हैं, चैट में डालते हैं,
हम देख हम डालेंगे चार्ट पर।
या
फिर नोट कर लेना। ओके, अभी हमारा टाइम होने आया है, time actually we are running over time.
तो Over time या एंड देन इसको एल्बो को होने के बाद फोर आर्म को ऊपर नीचे करिएगा और फिर रिस्ट को घुमाएगा और इसको खींचेंगे, स्क्वीज करेंगे, है ना।
ओके।
तो अभी ऊपर हेड से जाएँगे, इसको करेंगे। यहाँ पर भी मरमाज होते हैं, तो जहाँ पर हम पहले ऐसे हाथ को रखेंगे, यहाँ पर करेंगे, कान को थोड़ा खींचेंगे, कान के पीछे जाएँगे और अभी इसको है रोटेट करेंगे, पीछे पीठ को करेंगे, फिर जो हिप को रोटेट करेंगे, पैर को है, पैर को आप ऐसे ऐसे भी कर सकते हो। और नी है तो नी को सर्कल करेंगे, नीचे वाले पैर को करेंगे सर्कल।
आपके पास, आपके पास अगर कोई इसका वीडियो है तो हमें भेज देना, हम शेयर करें।
हाँ हाँ है, है वीडियो है, है वीडियो है।
हाँ, तो अभी हम आगे बढ़ेंगे।
या
अ, अ,
ब्रदर, आई एम सॉरी ब्रदर, आप uh, वो शेयर करेंगे वो जो अभी पीडीएफ आप uh, पढ़ रहे थे ना जिससे वो हम share?
हाँ हाँ वो मैं दीदी के साथ शेयर करूँगा, फिर आप देख सकते हो उसको, बिल्कुल करेंगे।
Thank you.
या और लास्ट बात इसको खत्म करने के लिए थोड़ा एनर्जाइज करेंगे। तो ये हाथ है, इसको समझिए ऊपर कोई फल है तो हम कैच करेंगे, हमारी बास्केट में डालेंगे तीन बार, एक दो तीन, तो ये खत्म हो गया बस।
और अभी लेफ़्ट में भी तीन बार करेंगे, तीन फल करो, एक, दो, तीन, ज़्यादा नहीं, बाकी लोगों को भी चाहिए तो रख दो। और अभी दोनों हाथ से करेंगे, सबके लिए, सबको बांटना है तो नौ बार करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, बस, और हाथ को ऐसे पकड़ लो, बस, ऐसे करो। तो इसी के साथ हम ये प्रेजेंटेशन को ख़त्म करते हैं। तो होपफुली आपको अच्छा लगा हो और दीदी का आभार और हमारे सब दीदी को प्रणाम और आपको प्रणाम कि आप आके इसमें एंगेज हुए।